सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Swara Unacademy Classes पर। यहाँ हम बात करेंगे common BSc nursing entrance test CNET 2023 की। ये अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी उत्तर प्रदेश की तरफ से आता है। इसमें KGMU, SGPGI, Atal Bihari Vajpayee medical university, UP UMS, Garishankar Vidyarthi medical, Meerut के जितने भी उत्तर प्रदेश में गवर्नमेंट के हैं और प्राइवेट हैं वो सभी इसी के अंतर्गत अब आ जाते हैं। तो कट ऑफ कितना होता है, क्या सब प्रदेश के छात्र फॉर्म भर सकते हैं, form fees क्या है, सभी कॉलेज लिस्ट और मेल और फीमेल के बारे में कुछ हाइलाइट्स हम आपको दिखा देते हैं। मेन मेन चीज़ें। अब परीक्षा का जो माध्यम है वो अंग्रेजी है केवल, यानी केवल अंग्रेजी में ही परीक्षा होती है। दूसरे प्रदेश के छात्र केवल प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं, यानी फॉर्म यही भरेंगे, परीक्षा भी यही देंगे, लेकिन उन्हें केवल प्राइवेट कॉलेजेस में ही एडमिशन मिलेगा। तो यहाँ चीज़ें क्लियर हो गई आपकी। अगला form fees कितनी है, तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए जो है वो तीन हज़ार रुपये है और एससी और एसटी के लिए दो हज़ार रुपये है। कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स हम आपको दिखा देते हैं यहाँ पर। तो 15 अप्रैल से इस फॉर्म शुरू हुआ है, 18 मई तक ये फॉर्म भरा जाएगा और 25 मई को आपको एडमिट कार्ड और 4 जून को आपको इसका एंट्रेंस एग्जाम होगा जो कि इंग्लिश में होगा। परीक्षा आपकी ऑफलाइन होगी, यानी पेपर पेन मोड पे होगी। तो क्लियर हो गया होगा। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, आपको इस पे आना है और यहाँ से आपको क्लिक कर लेना है, क्लिक here to view. यहाँ से आप जाएंगे और यहाँ देखिए बीएससी नर्सिंग का आपको फॉर्म मिल रहा है, इसमें आपको भरना है। यहाँ से इन्फॉर्मेशन वाउचर आपको यहाँ से डाउनलोड करना है, फॉर्म यहाँ से भरना है। तो आइए हम चलते हैं, हम सब लोग फॉर्म भरेंगे और क्योंकि हम उस पर डिस्कशन पिछले वीडियो में कर चुके हैं, आप जाकर चाहें तो देख सकते हैं। यहाँ नीचे की तरफ देखिए BSc nursing name, first name, तो यहाँ पर हम अब शुरू करेंगे फॉर्म को भरना। देखिए जैसे हमने यहाँ पर लिखा, मिडिल नेम अगर आपका कोई है तो आप भरिए यहाँ पर, अगर मिडिल नेम नहीं है तो मिडिल नेम भरने की ज़रूरत नहीं है। अब सीधे जो है आप भर सकते हैं कि जो भी आपका लास्ट नेम है। फिर उसके बाद देखिए यहाँ पर आपका आप भरने के बाद आगे की तरफ आप बढ़ेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने मदर्स नेम भरा, फिर फादर्स नेम आप भरेंगे तो यहाँ फादर्स नेम में आप देखेंगे ये फादर्स नेम हमने देखा। यहाँ मोबाइल नंबर भरना है और नीचे की तरफ जो है मोबाइल नंबर और डेट ऑफ बर्थ भरते हुए आपको आगे बढ़ना है। यहाँ आप कैटेगरी सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे हमने यहाँ पर सेलेक्ट किया, और फिर उसके बाद सब कैटेगरी अगर आपकी कोई है तो करिए, नहीं है तो कोई बात नहीं, उसे छोड़ दीजिए। फिर यहाँ रजिस्टर्ड कर देना है।
अगर आपके पास कोई कैटेगरी नहीं है तो आपको नॉट अप्लीकेबल यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। फिर आपको अगर है तो उसमें से वो करिए। देखिए जैसे आप रजिस्टर करेंगे तो यहाँ पर लिख के आ जाएगा। देखिए आपके सामने यहाँ पर मैसेज आ गया, आईडी नंबर आ गया और यहाँ पर बाकी चीज़ें यहाँ पर आ गई हैं। देखिए आपको यहाँ पर एक मैसेज मिल जाएगा जो कोई रजिस्ट्रेशन नंबर आईडी होगा वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। देखिए हमारा यहाँ रजिस्ट्रेशन आईडी नंबर ये मिल गया है। फिर आपको बाहर आ जाना है और यहाँ देखिए बीएससी नर्सिंग लिखा हुआ है और इसमें आपको क्या करना है, रजिस्ट्रेशन नंबर भरना है। यहाँ आपने जो डेट ऑफ बर्थ भरी थी वो डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आपको भर देनी है। हमने यहाँ जैसे भरा और यहाँ आप डेट ऑफ बर्थ आपको भरनी है। तो हमने जैसे यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ अपनी आप भर दी और जैसे ही डेट ऑफ बर्थ भरेंगे तो यहाँ से आपको लॉगिन कर देना है। फिर आपको इस तरीके का कुछ यहाँ दिखने लगेगा। देखिए रजिस्ट्रेशन नंबर है, एक्शन पे फीस थ्री थाउजेंड रुपीज़ और for BSc nursing for a pending fees status और एप्लीकेशन पेंडिंग, और यहाँ पर बाकी डिटेल और there is no transaction attempt at. तो यहाँ पर आप आपको फ़ीस पेमेंट करना होगा सबसे पहले। तो यहाँ जैसे ही आप फ़ीस पेमेंट पर जाएंगे तो आपको ये अगले सेक्शन पर ले जाएगा। फिर यहाँ से आपको एच डी एफ सी या किसी के माध्यम से यहाँ देखिए pay with H D F C, H D F C other bank credit card, जिससे नेट बैंकिंग जिससे आप करना चाहें उससे कर सकते हैं। क्रेडिट बैंक क्रेडिट कार्ड है, डेबिट कार्ड है, जो आप लेना चाहें वो सारे सभी मोड ले सकते हैं। थ्रू किससे रहेगा आपका तो आप देख सकते हैं, मास्टर कार्ड है, रुपे है, जिससे आप करना चाहें। फिर यहाँ पर कार्ड नंबर, उस कार्ड का नेम और ये डिटेल भरकर कंफर्म कर देना है और पेमेंट आपका हो जाएगा। फिर उसके बाद का अगला स्टेप जो है आपको भरना होगा। इस प्रकार आप फॉर्म को भर पाएंगे क्योंकि इस बार फीस आपसे पहले मांग ली गई है, फॉर्म आपको बाद में भरना है। एग्जामिनेशन सेंटर जो हैं वो आपके इतने हैं और आपको हम पहले बता चुके हैं, ये इंग्लिश माध्यम में पेपर आपको देना है। तो ये सेंटर्स आपके सारे उन्नीस के उन्नीस सेंटर्स रहेंगे, यहाँ पर ही आपको परीक्षा देना है। एग्जामिनेशन के बारे में हम पहले भी डिस्कशन कर चुके हैं, यहाँ पर डीपली थोड़ा सा और देख लेते हैं। तो ये चार जून को आपको परीक्षा होनी है, ग्यारह बजे से दो बजे तक होगा, एक सौ अस्सी मिनट का होगा, यानी करीब तीन घंटे का आपका जो है ये पेपर होना है। तीन घंटे आपको पेपर देना है। ये एम सी क्यू बेस्ड होगा, ऑफलाइन पेपर होगा और ये ब्लैक बॉल पेन के साथ आपको देना है। दो सौ क्वेश्चंस आएंगे, दो सौ क्वेश्चंस में नेगेटिव मार्किंग कोई भी नहीं, एक नंबर का एक क्वेश्चन होगा। तो यहाँ पर आपको हम एक चीज़ और क्लियर कर दें, देखिए दो सौ क्वेश्चंस आपको एग्जाम में मिलेंगे और ये सारे जो क्वेश्चंस दो सौ होंगे वो एक नंबर का एक क्वेश्चन होगा, नेगेटिव मार्किंग इसमें नहीं है। ये क्लियर हो गया होगा। और इस प्रकार जो टोटल, अ, मैक्सिमम मार्क्स होगा वो पूर्णांक भी दो सौ नंबर का हो जाएगा। दो सौ नंबर में जब आपको एग्ज़ाम का कंडक्ट होना है तो दो सौ नंबर में आपको देखिए यहाँ पर क्या करना है, आ, जो है 100 नंबर आपको लाने ही लाने होंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं 100 नंबर जो है किसे लाना है, जनरल को लाना है। इस तरीके से आप देखिए जनरल कैटेगरी या ई डब्ल्यू एस जो कैंडिडेट्स हैं उन्हें, उन्हें जो है 100 नंबर लाने ही लाने होंगे 200 में। तो इस तरीके से और हम आपको डिटेल बताते हैं, जिसका यहाँ पर डिटेल यहाँ पर देखिए दिया गया है। आप यहाँ इस पीडीएफ में आप आसानी से देख पा रहे होंगे। देखिए ये मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स हैं, लेकिन फिर भी ये चीज़ें घट जाती हैं। आप जब काउंसलिंग पहले राउंड दूसरे राउंड की होती है तो उसमें ये जो 50 होता है वो 45 हो जाता है, 45 वाला 40 हो जाता है, इस तरीके से नीचे की तरफ जो है घटता हुआ चला जाता है। तो यानी आप इसलिए घबराइए नहीं कि, कि 100 नहीं आएंगे तो आप नहीं पाएंगे। हो सकता 100 नहीं आएंगे तो आप पहले राउंड में जो फर्स्ट राउंड होगा उसमें आप एलिजिबल नहीं होंगे, लेकिन उसके बाद जो सेकंड राउंड होगा उसमें आप एलिजिबल हो जाएंगे। तो प्राइवेट के चांसेस होंगे अगर कट ऑफ आप नहीं पार करते हैं, क्योंकि जब ज़्यादा स्कोर करेंगे तो अपने आप कट ऑफ पार हो जाएगा और गवर्नमेंट सीट के लिए आप एलिजिबल हो जाएंगे। यानी गवर्नमेंट सीट्स क्योंकि पहले भर जाएंगे तो पा जाएंगे वहाँ पर। तो इस तरीके से यहाँ पर आपने देखा कि जो चीज़ें यहाँ पर हमने आपको क्लियर की हैं उसमें जनरल के लिए जो यहाँ पर है जनरल और ई डब्ल्यू एस के जो कैंडिडेट हैं उन्हें 100 नंबर लाने ही लाने हैं, 100 नंबर चाहिए उन्हें। और इसी तरीके से जो हैंडीकैप्स हैं, जो पी डब्ल्यू डी हैं जनरल के ही, उन्हें जो है 90 नंबर लाना है, उन्हें 90 नंबर चाहिए। और बाकी जो एस सी, एस टी और ओ बी सी जो बचते हैं कैंडिडेट, उनके लिए 80 नंबर लाना अनिवार्य होगा कट ऑफ को पार करने के लिए, तब उनकी मेरिट बाकी चीज़ें डिक्लेयर की जाएंगी और फर्स्ट राउंड के काउंसलिंग में वो पार्टिसिपेट कर पाएंगे। अब यहाँ इसी तरीके से और देखिए सिलेबस के बारे में भी यहाँ पर डिस्कशन किया गया है। इस बार जो है इन्होंने कहा कि बीस बीस परसेंट जो है आपको देना है, यानी चालीस चालीस क्वेश्चन वही बनेंगे। तो 40 क्वेश्चन देखिए जैसे नर्सिंग एप्टीट्यूड से हैं, फिर 40 फिजिक्स से हैं, 40 क्वेश्चन 20% का मतलब 40 क्वेश्चन हैं, बायोलॉजी से 40 हैं, इंग्लिश और जनरल नॉलेज से 40 हैं, और ये सारे के सारे इंटरमीडिएट का ही सिलेबस रहेगा, जो सिलेबस हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, वो आप हमारे एक नए वीडियो में, पिछले वीडियो में देख सकते हैं। यानी यहाँ 40 क्वेश्चन इसके मिलेंगे, 40 क्वेश्चन इसके मिलेंगे, 40 क्वेश्चन इसके, 40 क्वेश्चन इसके और 40 क्वेश्चन इसके मिलेंगे। यानी इस प्रकार टोटल 200 क्वेश्चंस आपके हो जाते हैं हर एक सेक्शन से। और ये फिजिक्स, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो और केमिस्ट्री बायो और जो है फिजिक्स की, ये तीनों के 40-40 आपके सेक्शन से ये 120 क्वेश्चंस आपके ये हो जाते हैं। इंग्लिश और जनरल नॉलेज से 20-20 यानी 40 क्वेश्चंस ये हो जाते हैं और नर्सिंग एप्टीट्यूड से भी 40 क्वेश्चंस आपके हो जाते हैं। और ये सारे के सारे जो क्वेश्चंस होते हैं वो इंग्लिश मीडियम में आपके होते हैं, यानी ये आपको अंग्रेजी में ही पेपर देना होगा। ये क्लियर है, आपको किसी डाउट नहीं, यहाँ पर लिखा हुआ है मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन।
और जो आपकी फ़ोटो है, जो आपकी फ़ोटो है फॉर्म पे लगाएंगे आप, तो देखिए उस पर आपको अपना नाम लिख देना है, यानी इस पर आपको क्या लिखना है, अपना नाम लिखना है। फ़ोटो पर आपको अपना नाम लिखना है। नाम के साथ जो है डेट ऑफ फ़ोटो, जिस दिनांक को आप जो है फ़ोटो खिंचाते हैं वो लिखेंगे। जैसे आज की डेट अगर हम मान लें तो आज अगर आपने फ़ोटो खिंचाया तो ये डेट आपको इस फॉर्मेट में लिखनी है। फॉर्मेट दिया गया है, डेट, मंथ और ईयर, तो इस तरीके से यहाँ पर लिखना है। ईयर का मतलब यहाँ पर है आ, केवल आखिरी लिखना है। इस तरीके से आपको यहाँ पर ध्यान देना होगा। डेट का जो फॉर्मेट है वो आप देख सकते हैं। डेट है जैसे अगर मान लें तो पंद्रह हो गया, आज की जो डेट है वो मंथ है चार है और यहाँ पर 2023 ये डेट आपको लिखनी होगी और अपना जो है नेम भी लिखना होगा फ़ोटो पर, जैसे नीट के फॉर्म पर लिखा जाता है बिल्कुल उसी तरीके से होगा। इस साइज़ का होगा, 50 से 200 के बी के बीच का होना चाहिए। तो ये आपको आज ही बनवाना होगा और उसी तरीके सिग्नेचर इस फॉर्मेट पे रहेंगे, तो ये आसानी से आप सिग्नेचर रनिंग हैंड में आप करेंगे, कैपिटल लेटर में सिग्नेचर नहीं करना चाहिए और ना तो एक्सेप्टेबल यहाँ पर होगा वो। देखिए हम आपको ये लिस्ट दिखाई दे रहे हैं, आप ये लिस्ट देख लीजिए जो बीएससी नर्सिंग में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। KGMU college of nursing Ganesh Shankar Vidyarthi college of nursing medical college, और इस साइड में आप देख रहे होंगे कि सारे गवर्नमेंट हैं, गवर्नमेंट लिखा होगा और यहाँ पर को एजुकेशन है, यानी मेल फीमेल सभी कैंडिडेट्स यहाँ पर अप्लीकेबल हैं। तो नीचे की तरफ आप स्क्रॉल करते हुए चले जाएंगे तो इस तरीके से आपको सारे मिलेंगे। इसमें एक नाम नहीं मिलेगा एस जी पी जी आई का, ये क्योंकि इस साल ऐड हुआ है, ये पिछले साल नहीं था, तो इसलिए ये भी आप नाम इसमें देख लीजिएगा। बाईस की जगह पर अब टोटल जो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट हो जाएंगे वो तेईस गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूट हो जाएंगे और बाकी सारे के सारे ये गवर्नमेंट कॉलेज जितने हैं वो तेईस हो गए अब, और बाकी सारे के सारे जो हैं आपके प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स इसमें रहेंगे। तो ये पूरी की पूरी लिस्ट है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, हमने आपको दिखाया। ये पूरी हम स्क्रॉल कर रहे हैं, सात पेज की लिस्ट है ये, और ये टोटल दो सौ बहत्तर यानी दो सौ तिहत्तर टोटल कॉलेजेस इसमें हो जाएंगे। तो यानी ढाई सौ जो कॉलेजेस हैं, दो सौ पचास कॉलेज जो हैं इसमें दो सौ बहत्तर दिख रहे हैं, लेकिन अब ये दो सौ जो है तिहत्तर हो जाएंगे। इसमें से दो सौ पचास जो है प्राइवेट होंगे और जो है दो सौ और बाकी यहाँ पर जो होंगे दो सौ के सारे के सारे दो सौ यहाँ आप देखेंगे तेईस तेईस फॉर्म जो होंगे वो आपके गवर्नमेंट के होंगे, ये गवर्नमेंट होंगे और ये प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स यहाँ पर आपके होंगे। तो मिलते हैं अगली अपडेट के साथ, किसी अगले इन्फॉर्मेशन के साथ और आपके सवालों के साथ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।